दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने YouTube channel tech with IQ में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी एक csc VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो किस तरीके से आप अपने csc पोर्टल के माध्यम से लोगों का यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिफिकेशन कार्ड बना सकते हैं, इसकी कंप्लीट जानकारी आपको आज की इस वीडियो में लाइव करके दिखाने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पे सर्च करेंगे कार्ड प्रिंट। इसके बाद में application form for card print, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आप सभी के सामने यूडीआईडी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आ चुकी है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको हमारी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जैसे आप नीचे की ओर में स्क्रॉल करेंगे तो आप सभी के सामने एक नए एप्लीकेंट के रजिस्ट्रेशन के लिए पेज ओपन होकर आ चुका है, जिसमें सबसे पहले आप जिस भी लैंग्वेज में इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं आपको लैंग्वेज का सिलेक्शन यहाँ से अपने अकॉर्डिंग कर लेना है। इसके बाद में आपको पर्सनल डिटेल फिल करना है, जिसमें आप एप्लीकेंट का नेम यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे आप यहाँ पे इंग्लिश में नेम फिल करते हैं, नीचे हिंदी में ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। इसके बाद में आपको एप्लीकेंट का फादर नेम यहाँ पे इंटर कर लेना है, मदर नेम आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे कैलेंडर से सिलेक्ट कर लेनी है। इसी के साथ में आप एक ईमेल आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। जिन भी ऑप्शन के पीछे आपको स्टार वाला आइकन देखने को मिलेगा, इन ऑप्शन को आपको जरूर से यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद में मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल करेंगे। जेंडर का सिलेक्शन आपको कुछ इस तरीके से कर लेना है। नीचे कैटेगरी का सिलेक्शन आपको कर लेना है। इसके बाद में एप्लीकेंट का जो भी ब्लड ग्रुप है आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में अगला ऑप्शन आप सभी को देखने को मिल जाता है रिलेशन विद पर्सन, जिसमें कि आपको फादर इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। गार्जियन का नेम आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। इसके बाद में गार्जियन का कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद में आपको एप्लीकेंट की एक फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करनी होती है, जिसके लिए आप साइज यहाँ पे देख सकते हैं। आपको यहाँ पे साइज देखने को मिल जाएगा। चूज फाइल पे क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेंट की फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसी के साथ में आपको एप्लीकेंट का सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड कर लेना है, जिसके लिए भी आपको चूज फाइल पे क्लिक करना है। और इसका फॉर्मेट आप देख सकते हैं किस साइज में आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, उसकी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके बाद में आपको कुछ ऑप्शनल डिटेल यहाँ पे फिल करनी होती है। सबसे पहले एप्लीकेंट की जो भी एनुअल इनकम होगी आप यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में एप्लीकेंट की हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। एप्लीकेंट एम्प्लॉयर है या फिर अनएम्प्लॉय है आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं उसका सिलेक्शन आपको सबसे पहले यहाँ से कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे आधार कार्ड को भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद चूज फाइल पे क्लिक करके आप अपने आधार कार्ड को यहाँ पे अपलोड करेंगे। नीचे आपको एप्लीकेंट का जो भी आधार कार्ड नंबर है यहाँ पे फिल कर लेना है। इसके बाद में आपको सामने एक डिक्लेरेशन देखने को मिल जाता है। आप इस वाले बॉक्स पे टिक करेंगे तो जैसे आप ये सारी डिटेल फिल कर लेते हैं आपको आपके एड्रेस की डिटेल को यहाँ पे फिल करना होगा। सबसे पहले आप अपने एड्रेस प्रूफ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं उसका सिलेक्शन आपको यहाँ से कर लेना है। आप जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ से सिलेक्ट करेंगे चूज फाइल पे क्लिक करके आपको अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कर लेना है। इसके बाद में एप्लीकेंट का कंप्लीट एड्रेस आप यहाँ पे फिल करेंगे। स्टेट का सिलेक्शन आपको यहाँ से कर लेना है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन आप यहाँ से कर लेंगे। इसी तरीके से आपको सब डिस्ट्रिक्ट, विलेज और पिन कोड नंबर अपना यहाँ पे इंटर कर लेना है।
तो जैसे आप ये सारी डिटेल फिल कर लेते हैं, आपको नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है। आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है डिसेबिलिटी टाइप, यानी कि आपका जो भी विकलांग टाइप होगा, आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। आप जो भी ऑप्शन यहाँ से सिलेक्ट करते हैं उससे रिलेटेड डिटेल आपको नीचे मेंशन करनी होती है। तो जैसे हम यहाँ से किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे तो इसके बाद में आपको उसका रीजन यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आपका कोई एक्सीडेंट हुआ है या फिर आपके साथ कोई मेडिकल इंजरी हुई है, आपको यहाँ से अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में अगर आप बर्थ से विकलांग हैं या फिर बर्थ के बाद, आपको यहाँ से अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप बर्थ के बाद विकलांग हैं तो आपको यहाँ से उसका टाइम पीरियड सिलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अगर आपके पास विकलांग सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पे येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
जिसके बाद में आपको आपके सर्टिफिकेट की डिटेल को यहाँ पे मेंशन करना होता है। अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट नहीं है तो आप नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने विकलांग सर्टिफिकेट को अपलोड कर लेना होगा, जिसके लिए आप चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपका जो भी सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन नंबर होता है आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसी के साथ में जिस भी डेट को आपका सर्टिफिकेट इशू है, डेट आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। साथ ही में आपका जो सर्टिफिकेट है किसके द्वारा ऑथराइज किया गया है, आपको उसका सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन देखने को मिल जाता है डिसेबिलिटी परसेंटेज का, यानी कि आप कितने प्रतिशत विकलांग है आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। आपका जो भी विकलांग सर्टिफिकेट होता है उसमें आपको ये परसेंटेज देखने को मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। इसके बाद में आपको सिंपली नीचे की ओर में स्क्रॉल कर लेना है, जिसमें सबसे पहले आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप किसी अदर हॉस्पिटल में अपना चेकअप कराना चाहते हैं तो सिंपली आपको इस वाले बॉक्स पे टिक कर लेना है। जिसके बाद में आपको हॉस्पिटल की डिटेल को यहाँ पे मेंशन करना होता है, जिसमें सबसे पहले आप जिस भी हॉस्पिटल में अपना चेकअप कराना चाहते हैं किस स्टेट में, आपको स्टेट का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। इसी तरीके से आपको डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना होगा। इसके बाद में लास्ट में आपको हॉस्पिटल का नेम यहाँ पे फाइंड कर लेना है। नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिया गया है जिसे कि आपको सॉल्व करके यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद I agree इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा और आपको एक एप्लीकेशन नंबर दे दिया जाता है जिसे आपको कॉपी कर लेना है। आप इसी एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर पाएंगे। तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है कार्ड स्टेटस का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। कुछ निर्देश आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, तो आप चाहें तो इन्हें रीड आउट कर सकते हैं। और अगर आपका कार्ड बना है या नहीं इसकी जानकारी आपको चेक करनी है तो इसके लिए सबसे पहले आपको लॉगिन इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर यानी कि आपका जो भी रेफरेंस नंबर आपको फॉर्म सबमिट करने के बाद दिया जाता है आप यहाँ पे फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको फिल कर लेनी है। इसके बाद में कैप्चा सॉल्व करके आप जैसे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके एप्लीकेशन का जो भी स्टेटस होगा आप सभी के सामने ओपन होकर आ जाता है। तो I hope कि आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही है, मिलते हैं आपको फिर से किसी एक नए वीडियो के साथ।